प्रकासम बेट करने किया था चार मार्च को दिल्ली के जंतर मंतर पर एक मैसिव रैली करने जा रहे हैं और देशबर के तमाम संस्था हैं जो है वो इससे स्थेट करेंगे मेरे साथ खुद प्रकासम बेट करें सर क्या है पुरा प्रोगाम लोगों को इस बात की हम लोग अगा कर रहे हैं कि पहले सरकार जो है वो नैशनल पॉपिलेशन रेजिस्टेशन कर रही है एन पी आर कर रही है जैसे ही एन पी आर खतम होगा उसी डेटा को वो एन रसी लगाएंगे मतलब नैशनल रेजिस्टेशन ओफ सिटिजनशिप लगा सिर्फ इतना ही अंतर है कि जिनको पूछा जाएगा कि आपका नाम वो कह देगा जब उसको पूछा जाएगा कि आपके माता का नाम पिता का नाम तो वो भी बता दे जाएगा तीसरा सवाल उनको जो पूछा जाएगा कि आपके माता और पिता का जन्म स्तान का है और कोंसे तारीक को तीसरा सवाल जो पूचा जाएगा उनके माता और पीता मतलब इनके दादा और दादी जन्म का है कों से जगा है मानलो यह अगर बता नहीं सकते तो इनकी नागुरिकता चीनी जाएगी इनारसी के नीचे पतला धाना नानी यह नाना के डेटा बटाना है हो अगर आप नहीं बता पाए तो आपकी नागरिकтा चीनी गई है एक बहुत बड़ा बद्लाव ये सरकार ले आ रही है सविधान ने ये कहा कि आपका जन्म अगर भारत में है तो आप भारत के नागरिक है लेकिन ये नागरिक अब आपको बनाने नागरिकता देने जा रहे आपके नाना और नानी के जन्मस्तान पर और उनके जन्मस्तान की तारीक पर ये इनकी जो साजिश है, ये मनुवाद लानी की इनकी साजिश है, क्योंकि जिनकी नागरिकता चीनी जाएगी, वो अगर सरकारी नोकर है, सरकारी के सर्विस में है, तो उसकी सरकारी नोकरी चली जाएगी, उसकी बैंक अकाउंट है, वो सील हो जाएगी, उसकी अगर मकान है तो मकान सील हो जाएगा उसकी अगर प्रापर्टी है तो प्रापर्टी चीनी जाएगी और उसको सबी चीज़ों से बेदखल करते हुए अंग्रेजी में जिसको illegal immigrant कहते है उसको उस तरह से illegal immigrant घोशित किया जाएगा और ये घोशित होने के बाद उसको जो है, डिटेंशन कैम जैसे अंग्रीजी में कहते है, जेल हिंदी का लफज उसके दिये है, इनको जेल में ठोसा जाएगा, आसाम में ये इनारसी पूरी हो चुकी है, जिसमें 19 लाक लोग नागरिक्ता से हाथ दो भेटे हैं, उनकी नागरिक्ता चीनी गई है, और 65 ल लोगों को डाउटफुल लिस्ट में डाला गया है, ये जो 19 लाक लोगों की जो नागरिक्ता चीनी गई है, उनमें से 14 लाक 20 हजार हिंदू है, और 4 लाक 80 हजार मुसलमाद हैं, अगर हिंदू की संक्या में अगर हम शेडुल कास्ट को देखे, तो करीब करीब 7 लाक शेड इनकी नागरिक्ता चीनी गई है, और जो 65 लाक डाउटफुल है, उसमें कहा जा रहा है, आदे से ज़्यादा आदिवासी और शेडुल कास्टों की संक्या है, OBC की संक्या है, मैं दिली निवासियों से आगर कर रहा हूं, ये बंबई की तरह एक शहर है, बाहर से लोग आय हूँ है, कोई 1950 में आए, कोई 1970 में आए, कोई 80 के दशक में आए, कि 2000 के दशक में आए, और कहीं जो नों के पास, यहां की जो विवस्ता है, धार्मी की विवस्ता है, जिन्नों ने शिक्षा से लोगों को बेदखल किया था, या शिक्षा की कोई विवस्ता नही थी, धर्म ने जमीन जाइजात प्रॉपर्टी के अधिकार से मना किया था आज उनके पास कोई भी दस्तवेश नहीं मिल सकता है और इसी बात को सामने लाने के लिए चार मार्च जंतर मंतर पर खड़े होकर सरकार से ये कहना है कि ना हमको एनारसी चीए ना हमको यहां पर NPR चीए तो यह जो आप कहा रहे हैं इसमें तो मुझे लगता है जनरल वाले भी आ जाएंगे जो गरीव जनरल वाले भी है इसमें जनरल वाले भी है इसलिए मैंने चोदा लाक में से साथ लाक तो दलित है बाकी तो सवर्न है यहां अगर एक आयस अधिकारी भी हो वो तो अपना बज सर्टिकेट दे सकता है जन तारिक बता सकता है जहां चन वो आ उसके सर्टिकेट लिए आ सकता है मोधी और हमिच्छा मिलकर मोहन भागवत का प्लान अमल करने जा रहे हैं इनको मनुवात लाना है और मनुवात इनको लाने के लिए जिन-जिन समाजों ने मनुवात के खिलाब पिछले दिरसो सालों में दोसो सालों में अंदोलन किया है उनको नागरिक्ता से हाथ दोना से बेदखल करना प्रॉपर्टी से बेदखल करना है और इनको कैदी बनाना है यह कैदी बनाने का एक सिस्टम मौन भागवत ने मना है जिसको अमल अमिच्छा और प्राइम मिनिस्टर नरिद्व मोधी कर रहे हैं सर मैं आपके परिवार की कुरुनलोजी जानता हूं पूर होने की वज़े से जिनको बचाना है वो बचाएंगे यह तो मौन भागवत के पास भी नहीं होगा मतलब मोधी इसका मतलब यह है कि यह पूरी तरह से कटने वाला है मैं अमबेडकरवादियों को चेतावनी देता है देना चाहता हूं कि यहां कि अगर बनुबादी विवस्ता अगर किसी ने थैस्त ने इस की हो तो यह अमबेडकरवादियों ने की है दूसरों ने उनको सहकार्य दिया है तो अमबेडकरवादी तो जैसे मुसल्मान यहां क एक रहा है कि अंबिटकरवादी अगर रास्ते पर उतरता है तो उसके साथ में वो जूड़ने के लिए तयार है और उसको अपना नेता मानने के लिए भी तयार है तो यह से तो तो नौकरी हो रिजर्वेशन हो तो नबे परसेंट लोग उसके चपेट में आ जाएंगे वो त उसके हालत क्या है ये बताईए एक छोटे से कमरे में कितने लोगों को रखा गया है ये भी बताईए उसमें ना सिर्फ मुस्लमान हैं लेकिन मुस्लमानों के साथ साथ हिंदू भी है और दूसरी एक बात मैं आपसे बता चाह रहा हूं कि जो डिटेंशन कैम की तस्वीर हम परिवार कौन से डिटेंशन कैम में उस परिवार को भी मालूम नहीं तो मैं अब क्या सवाल पोची जब यह नहीं रहेगी तो रिजर्वेशन का मतलब है जो सुप्रीम कोट ने भी कहा है कि रिजर्वेशन अपका फंडेमेंटर राइट से नहीं तो कह रहा हूं कि सवीध सवीधान बचा तो आरक्षन बचा सवीधान बचा तो आप लिए नागरिक्ता बची नागरिक्ता बची तो आपको रिजर्वेशन रहा रिजर्वेशन रहा तो प्रमोशन के लिए हम लोग लड़ेंगे आप सबसे बड़ा सवाल यह है कि हम लोग को यहां पर सवीधान ब परकास सम्भेट कर हैं और आपने सुना चार मार्च को दिल्ली के जंतर मंतर पर एक मैसीब पोटेस्ट कॉल किया इन्होंने और जो खत्रें अभी तक तो मुझे लग रहा था आपको बताया जा रहा है कि मुसल्मानों के खिलाफ है दर असल ये CSTOBC की नौकरियों के खिलाफ है उनके राइट के खिलाफ है शुक्रिया सरह हम से बात करने के लिए शुक्रिया जैबिये संभुक मार सिंग निस्नल दस्तक दिल्ली कि